बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों सैलरी कैलकुलेट करनी है वो कैसे करेंगे, तो आपको पहले सबसे पहले आपके एम्प्लॉयर्स यानी कि जब आपकी कंपनी में एम्प्लॉयर्स हैं आपने उनके जो है यहाँ पर नेम मेंशन करने हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कॉलम बनाना है नेम ऑफ एम्प्लॉयर्स का। उसके बाद जो उनकी डेजिग्नेशन है वो आपको यहाँ पर टाइप करनी है, डेजिग्नेशन टाइप करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर आप जो है वो उनकी जो सैलरी है वो आपको लिखनी है यहाँ पर। अब सैलरी आपको किन किन बेस पे निकालनी है, अगर आपको डेली बेस पे निकालनी है तो आप यहाँ पर डेली बेस भी निकाल सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर ऐड करवा दिया एक कॉलम डेली सैलरी कि आपकी डेली सैलरी कितनी बन रही है। इसी तरह अगर आपको यहाँ पर वीकली सैलरी चेक करनी है तो वीकली सैलरी भी आप निकाल सकते हैं। उसके बाद अगर आप यहाँ पर आवरली अगर आपको जो है वो अपनी सैलरी चेक करनी है तो आवरली सैलरी भी कैलकुलेट कर सकते हैं। और इसके बाद ईयरली ये भी आप जो है यहाँ पर चेक कर सकते हैं अपनी सैलरी। तो फिलहाल मैंने यहाँ पर जो है वो डेली बेसिस, वीकली और आवरली, तो ये हमने जो है यहाँ पर जो है वो अपनी सैलरी को डिस्कस करना है। तो मैं यहाँ पर कुछ ही कॉलम्स को सेलेक्ट कर लेता हूँ और जितना आपके पास डाटा होगा, आपके एम्प्लॉयर्स होंगे, आपने उतने ही यहाँ पर जो है वो सेल्स को हाईलाइट करना है, उनको सिलेक्शन बनानी है ताकि जो है आप अब हर एम्प्लॉयर्स के साथ जो है ये काम कर सकें। पहला काम आपको यहाँ पर आपके एम्प्लॉयर्स का नेम आपको यहाँ पर टाइप करना है। जैसे आपने सलमान लिख दिया, अहमद लिख दिया और इसके बाद आपने फ़हद लिख दिया, दानिश लिख दिया। तो जो जो आपके पास एम्प्लॉयर्स होंगे आपने जो है वो उन्हीं एम्प्लॉयर्स के यहाँ पर नाम लिखने हैं। तो यहाँ मैंने कुछ एम्प्लॉयर्स के जो है वो यहाँ पर नाम लिख लिया। अब इनकी जो डेजिग्नेशन है कि इंचार्ज है या सेल्समैन है, टीम लीडर है, जो भी होगा वो आप यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो फिलहाल अभी मैं यहाँ पर जो है वो इंचार्ज ही लिख देता हूँ सबके लिए। अब सैलरी कितनी है, जैसे मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया फोर्टी थाउजेंड, तो ये पूरा कॉलम जो है हम यहाँ से सेलेक्ट करते हैं, उसको कॉमा में चेंज करते हैं। तो फोर्टी थाउजेंड यहाँ पर हम कर देंगे फिफ्टी थाउजेंड, इसी तरह यहाँ पर हम कर देंगे सिक्सटी फाइव थाउजेंड और यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर हम कर देंगे थर्टी फाइव थाउजेंड और फोर्टी टू थाउजेंड और इसी तरह यहाँ पर हम करते हैं ट्वेंटी एट थाउजेंड और लास्ट वन जो यहाँ पर हमने ऐड करना है जो कि, तो अभी फ़िलहाल सैलरी भी मैं अपने पास से लिख रहा हूँ तो ये कोई फिक्स नहीं है, तो ताकि आपको समझाने के लिए जो है मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया है। अब इसके बाद हमें सबसे पहले यहाँ पर जो है वो कैलकुलेट करवाना है कि डेली बेसिस की सैलरी आपकी कितनी बनती है। तो ये जो सैलरी आपको गिवन है ना, ये मंथली सैलरी है। तो यहाँ आप इक्वल लगाएं, इक्वल लगाने के बाद जो आपकी मंथली सैलरी है इसको आपने डिवाइड कर देना है थर्टी से। थर्टी से आप डिवाइड करेंगे, एंटर कर देंगे, तो जिसकी सैलरी फोर्टी थाउजेंड है उसकी पर डे यानी कि जो डेली बेसिस पे जो सैलरी बन रही है वो कितनी बन रही है, one thousand three hundred and thirty three. इसको आप यहाँ पर ड्रैग करते हैं तो डिफरेंट सैलरीज के हिसाब से जो पर डे का बनता है अमाउंट वो यहाँ पर कैलकुलेट होके आ जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर जो है वीकली वीकली सैलरी। अब वीकली सैलरी के लिए आपको यहाँ पर इक्वल लगाना है। अब यहाँ आपने दोबारा अपनी बेसिक सैलरी इसको सेलेक्ट करना है।
डिवाइड कर देंगे। सबसे पहले आप इसको थर्टी से डिवाइड करेंगे ताकि जो है वो पर डे में आ जाए। तो देखिए थर्टी से डिवाइड होने के बाद पर डे यानी एक आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद आपने इसको मल्टीप्लाई करवा देना सेवन से, क्योंकि वीक में आपके पास सेवन डेज होते हैं, तो आपने इसको मल्टीप्लाई करवाया और एंटर कर दिया। तो देखें जिसकी सैलरी फोर्टी थाउजेंड थी, पर डे सैलरी बन रही है थर्टीन हंड्रेड थर्टी थ्री और वीकली बन रही है nine thousand three hundred and thirty three. अब इस फॉर्मूले को जब आप ड्रैग करेंगे तो हर एम्प्लॉयज़ की जो सैलरीज होगी उनकी डेली और उनकी वीकली यहाँ पर कैलकुलेट होकर आ जाएगी। अब वह आवरली की बात करते हैं कि आवरली अगर आपको कैलकुलेट करना है तो आप इक्वल लगाएं, तो आप यहाँ पर डेली बेसिस को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अगर बेसिक से निकालना है तो वो भी निकाल सकते हैं। जैसे आपने सैलरी को सिलेक्ट किया, उसके बाद आपने डिवाइड कर दिया थर्टी से, और उसके बाद जो है यहाँ पर आपने डिवाइड कर दिया दोबारा से ट्वेंटी फोर से, क्योंकि देखें बेसिक सैलरी आपकी थर्टी से डिवाइड होगी, पर डे आ जाएगा। पर डे में आपके पास ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं, तो वो आपको यहाँ पर डिवाइड करना है इसको ट्वेंटी फोर आवर्स से, और यहाँ पर फिर आप इसको एंटर। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ याद रखिएगा कि पर डे मैं फिलहाल ट्वेंटी फोर से कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपके पास ऑफिस टाइमिंग रिक्वायरमेंट है, जैसे आपका एट आवर्स का ऑफिस है, नाइन आवर्स का है, ट्वेल्व आवर्स का, तो आप उतने ही वैल्यू से मल्टी इसको डिवाइड करेंगे तो आपके पास जो है वो उसी के हिसाब से सैलरी बता देगा। तो फिलहाल अभी हमने इसको इस तरीके से डिवाइड करके आंसर लिया है। तो ये हमारी आवरली कैलकुलेट होकर आ जाएगी। इसके बाद ड्रैग करेंगे तो आवरली आपके पास आ जाएगा आंसर। अब ईयरली की बात करते हैं तो इसके लिए आपको सिंपली इक्वल लगाना है, जो आपकी सैलरी है बेसिक, इसको आप मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेल्व से, क्योंकि बारह महीने होते हैं आपके पास पूरे साल में, और उसके बाद आप इसको एंटर कर देंगे तो देखिए ईयरली आपकी आ चुकी है फोर लाख एटी थाउजेंड। तो इसको ड्रैग करेंगे तो हर एम्प्लॉयज़ की जितनी बेसिक सैलरी होगी उसी के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर उसका ईयरली भी कैलकुलेट होकर आ जाएगा। तो इस तरीके से आप अपनी जो है वो सैलरीज की जो कैलकुलेशन है वो आप कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको आज की क्लास से बताया। तो फिलहाल आप इस क्लास की प्रैक्टिस कीजिए, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।